पेश है आयशर का 548 2023 मॉडल, जिसमें है उनचास हॉर्स पावर का पावरफुल इंजन 24.8 परसेंट का बैकअप टॉर्क EQRL और भी कई सारे नेक्स्ट जनरेशन फीचर्स जो भारतीय किसानों के खेती के कार्य आसान बनाएगी। तो चलिए जानते हैं इस ट्रैक्टर के सारे फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस और कीमत विस्तार। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का tractorkarvan यूट्यूब चैनल पर। अगर आप उनचास हॉर्स पावर में एक शक्तिशाली ट्रैक्टर खरीदना चाहते हैं तो आयशर 548 एक बहुत ही अच्छा विकल्प है। आइए बात करें ट्रैक्टर के लुक्स के बारे में तो ट्रैक्टर काफ़ी अच्छा दिखता है। चांदी रंग में सामने की तरफ बड़े हेडलाइट बोनेट के अंदर dry type air filter, single piece bonnet और एल्युमिनियम रेडिएटर। इंजन की बात करें तो इसमें आयशर का तीन सिलेंडर टर्बोचार्ज इंजन दिया गया है, उनचास हॉर्स पावर की ताकत प्रदान करता है। चलिए जानते हैं आयशर 548 के ट्रांसमिशन सिस्टम के बारे में। डुअल क्लच, आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स गियर और कोलार शिफ्ट के साथ टीएसएस यानी टॉप शाफ्ट सिंक्रोमेशन गियर बॉक्स। इस ट्रैक्टर की स्पीड के बारे में बात करें तो आपको 32.35 किलोमीटर आर की फॉरवर्ड स्पीड मिलती है। ट्रैक्टर में adjustable heavy duty front axle और प्लेनेटरी रियर एक्सल दिया गया है, जिससे टूट फूट की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बात करें ब्रेक्स की तो आयशर 548 में ऑयल इमर्स्ड ब्रेक्स दिए गए हैं ताकि हर संभव परिस्थिति में आप ट्रैक्टर को रोक सकें। आइए जानते हैं हाइड्रोलिक्स के बारे में। इस ट्रैक्टर में आपको 1650 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। ऑटोमेटिक डेप्थ एंड ड्राफ्ट यानी ADDC भी इस ट्रैक्टर में दिया गया है। आप इस ट्रैक्टर में EQRL यानी electrical quick raise and lower technology भी उपलब्ध है। ट्रैक्टर में आपको remote auxiliary valve, spool valve के साथ मिल जाएगा। ट्रैक्टर में आपको मैकेनिकल स्टीयरिंग और ऑप्शन में पावर स्टीयरिंग मिल जाएगा, जिससे ट्रैक्टर चलाना आसान हो जाता है और ट्रैक्टर चालक बिना थके ज़्यादा काम कर सकता है। बात करें पीटीओ यानी पावर टेक ऑफ के बारे में तो ट्रैक्टर में आपको सिक्स स्प्लाइंस शाफ्ट पीटीओ मिलता है। इसी के साथ इसमें आपको रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन भी उपलब्ध है। आइए जानते हैं टायर साइज के बारे में। इस ट्रैक्टर में आपको 7.5 बाई सोलह के फ्रंट टायर्स मिल जाते हैं और रियर में आपको 14.9 बाई अट्ठाईस के टायर्स मिलते हैं। अगर आप इस ट्रैक्टर की कीमत जानना चाहते हैं तो अभी नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपनी जानकारी दें या दिए गए नंबर नौ छः पाँच शून्य नौ तीन तीन आठ नौ नौ पर कॉल करें। हमारे प्रतिनिधि आपको कॉल करके पूरी जानकारी और कीमत बता देंगे।
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करके हमें बताएं कि ट्रैक्टर आपको कैसा लगा और शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने किसान भाइयों के साथ। जल्द ही मिलेंगे एक और जानकारीपूर्ण ट्रैक्टर वीडियो में। धन्यवाद।